प्रदर्शन करते हुए बहुत लोगों को देखते हैं प्रदर्शन भोपाल में भी हुआ कॉंग्रिस की कारेकरता प्रदर्शन कर रहे थे और लोगकंत्र बचाओ का नारा लगा रहे थे इस दोरान पुलिस आती है और उनको वहां से हटाती है पानी की बोचार करती है और उन्हें पुलिस की गाड़ी में लाग दिया जाता है और फिर उन्हें एक सूनसान जंगल में छोड़ दिया जाता है जी हाँ सही सुना आपने सूनसान जंगल में साथ ही प्रदर्शन करने वालों के फोन भी ले लिये जाते हैं हालांकि वो बाद में दे दिये जाते हैं लेकिन ये वाक्या चौकाने वाला है कि प्रदर्शन कर रहे कारेकर्टाओं को आखिर सूंसान जंगल में क्यों छोड़ा जाता है क्योंकि ना तो कोई ऐसा कानून कहता है और ना ही ऐसा किसी किताब में लिखा है आपको आगे की कहानी बताएं, उस्ते पहले आप इन प्रदर्शन कर रहे लोगों की जुबानी सचाई सुनिये पानी की बाड़र तक नहीं है पक्स होता है लेकिन इतना दुर विवाब किसी के साथ नहीं किया जाते इसना के यह सरकार कर रही है पई अगर प्रदर्शन कर रहा है तो एक डंडा, लाद, घुसा एक अमूमन बात है कि मार के भगा दो लेकिन अब आप गिराफतार करके लेगा इस तरह से जाके जंगलों में छोड़ दोगे किसी के पास विवस्ता है आने की किसी के पास नहीं है, किसी के पास नहीं है अगर हिरासत में लेते हैं, तो उसी किसी जंगल में ले जाकर छोड़ दें इस पर कानून क्या कहता है, वो भी आपको जान लेना चाहिए क्या कहता है कानून? बारते सविधान के अनुच्छिद 21 के मताबिक, पुलिस किसी भी वेक्ती को बिना F.I.R धर्ज किये हिरासत में नहीं ले सकती अगर प्रदर्शन कर रहे किसी वेक्ती को हिरासत में लिया जाता है, तो पुलिस थाने या जहां वो सुरक्षित रह पाए, वहां रखा जाता है अगर प्रदर्शन के खिलाफ पुलिस में मुकदमा दर्ज हो, तो भी उसे 24 धंटे से अधिक हिरासत में नहीं रखा जा सकता ऐसा करना कानून अपराद है, तो कानून ये कहता है कि ऐसा बिलकुल भी नहीं किया जा सकता कि हिरासत के बाद आप किसी को भी जंगल में ले जाकर छोड़ दें, लेकिन धोपाल में पुलिस ऐसा कर रही है और यह कोई पहला प्रदर्शन नहीं है जिसमें पुलिस ने ऐसा किया हो कई प्रदर्शन के दौरान पुलिस ऐसा कर रही है जिसका विरोध लगतार किया जा रहा है खेर इस प्रदर्शन के दौरान कॉंग्रिस कारिकर्ता बीजेपी पर ताना शाही का आरोप लगा रहे हैं और कई सवाल बीजेपी से पूछ रहे हैं जिला बदर जैसे कारिवाई के लिए भी हमें डराये जाता है कि आप अपनी आवाज उठाना बंद करें वनना आपके उपर जिला बदर लगा दी जाएगी तो यह कहीं न कहीं पुलिस की जिस तरीके की प्रणाली है यह बिल्कुल ही निंदनिय है और इस तरीके सा मानवाध कादिकारों का भी पूरी तरीके से हनन है फिलाल विपक्षी पार्टी हो या फिर कोई और लोकतंत्र में विरोध करने का अधिकार सभी को है बशरते वो कानून के मताबिक हो और यह कारेकरता यही कहना चा रही है कि भुपाल में सरकार मनमानी कर रही है और कानून के मताब लेकिन इस मामले में ऐसा कुछ भी नहीं लगता जो कई सवाल उठाता है और इन सवालों को पूछा जाना बेहर सरूरी है जो श्रिश्व भारत जरूर पूछता है और आगे भी पूछता रहेगा यूही नहीं कहा जाता कि MP गजब है अब मध्यप्रदेश में सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने पर आपको ऐसी सदा मिल सकती है जिसका कानून की किताबों में कोई भी जिक्र नहीं है शायद यही वज़े है कि इस मसले पर कोई भी पुलिस का अधिकारी कैमरे पर कुछ भी बोलने से बचता हुआ दिखाई दे रहा है बचना मजबूरी भी है क्योंकि 21 सदी में भी तुगलकी फर्मान जैसा आदेश जो सुना रही है मध्यप्रदेश की पुलिस इसलिए तो कहा जाता है कि MP गजब है अभना वपाध है श्रेष्ट भारत बोपाल